All right right, आज इस video के अंदर मैं आप लोगों को याद है अगर आप लोगों को तो मैंने एक चीज़ बताई थी आप लोगों को कि मेरे पास दो तीन video पड़ी है मेरी पुरानी चैनल पे मैं डालता था तो वो मैं री अपलोड करना चाहता हूँ कुछ कुछ दिन। तो आज वही दिन है आज मैं आप लोगों को मेरी एक पुरानी वाली video अपलोड करके दिखाने वाला हूँ। यानी कि वो इस चैनल के ऊपर तो कभी अपलोड नहीं हुई है दूसरी चैनल के ऊपर एक बार अपलोड हुई थी बाद में वो चैनल पे मैंने सारे वीडियोस को डिलीट कर दिया उसको बैकअप ले लिया था तो वो मैं आज यहाँ पर इस चैनल के ऊपर अपलोड करने वाला हूँ। बेसिकली video किस प्रकार की है तो ये video है Jason haddix की methodology, ठीक है। उनकी methodology आती है हर बार, वो हर साल एक नई नई methodology के साथ आते हैं वर्जन वन वर्जन टू करके। तो उसमें से पता नहीं मुझे याद नहीं है शायद वर्जन थ्री या वर्जन टू उसको मैंने डिक्रिप्ट या फिर डिकोड जो भी कहना चाहते हो वो मैंने किया हुआ, यानी कि जो बिगिनर्स है शायद उनको समझ में नहीं आता होगा कि बेसिकली ये है क्या, कैसे क्या करना है, उन्होंने क्या बताया। तो मैंने उसको सिंपल लैंग्वेज में पूरी की पूरी methodology का विजुअलाइजेशन है उसको सिंपल लैंग्वेज में आप लोगों के लिए इस video में बनाया हुआ है। तो वही मैं video आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। देखो पहले ही बता देता हूँ, वो video बेसिकली थोड़ी सी क्या कहते हैं उसको, यानी कि वो पुरानी video है तो शायद उसमें मेरी बोलने की स्टाइल थोड़ी सी अलग हो सकती है, कुछ छोटी मोटी गलतियाँ हो सकती है, क्योंकि एक्सपीरियंस के साथ मैंने गलती को भी सुधारा है। तो वो सब चीज़ों को इग्नोर करना, उस video को जज करने के पूरे पर्सपेक्टिव से मत देखना, उस video में से जो जो सीखने को मिल रहा है वो वो देख लेना, ठीक है। ये आपको video बहुत ही हेल्पफुल करेगी अगर आप एक बिगिनर हो तो करेगी ही करेगी, अगर आप प्रोफेशनल हो तो शायद आपको ये video नहीं देखनी चाहिए, आपके लिए नहीं है ये video. लेकिन जो बिगिनर है, जो इंटरमीडिएट है, वो शायद ये video को देख सकते हैं, उनको बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो मैं वो video यहाँ पर आप लोगों को भी दिखाता हूँ, वो video आप पूरी देखो, ठीक है। और उसके बाद जो भी करना चाहते हो कर लेना, अगर अच्छी लगे तो अच्छी बात है, नहीं अच्छी लगे तो कोई बात नहीं, लेकिन मुझे लगता है आपके तक पहुँचनी चाहिए video, तो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो स्टार्ट करता हूँ video बिना किसी देरी के। Welcome back to Spin The Hack, this is Cyberzeal और ये है Jason Haddix methodology version two का पूरा डिकोडेशन या फिर डिक्रिप्शन जो भी कह सकते हो वो। तो देखते रहो इस video को। So let's exploit.
Disclaimer, this video is just made for an educational purpose.
अभी मैं video को स्टार्ट करूंगा, उसके बाद ये video खत्म हो जाएगी, अब मैं आपको नहीं मिलूंगा, ठीक है, अब मैं आपको अगली video में मिलूंगा। तो that's it, आप video को एंजॉय करो, ठीक है। मैं video को स्टार्ट करता हूँ, देखो कितनी अच्छी video है।
हाय, मैं हूं साइबरज़ील और मैं अपने मेन चैनल,
क्या हुआ, नहीं दिख रहा है? अच्छा सॉरी, जूम करके दिखाता हूँ।
तो आज की इस video के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Jason haddix। आप सब जानते होंगे Jason haddix कौन है। Jason haddix bug hunting की दुनिया में बहुत ही बड़ा लीजेंड है, ठीक है। उन्होंने काफ़ी कुछ किया हुआ है हमारे इंडस्ट्री के लिए, InfoSec के लिए, और वो हाल फिलहाल bugcrowd के साथ काम करते हैं। तो उनका जो होता है वो हर साल एक methodology बाहर आता है जिसका नाम वो देते हैं वर्जन वन, वर्जन टू, वर्जन थ्री, वर्जन फोर। तो YouTube के ऊपर वर्जन वन और वर्जन टू अवेलेबल है bug hunting methodology. मैं आपको आपके स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ आप कैसे उसको विजिट कर सकते हैं, ठीक है। So when we visit YouTube और वहाँ पर जब हम जाकर लिखेंगे ऊपर Jason Haddix bug hunting methodology, I will show you.
Jason Haddix bug hunting methodology, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर हमको देखने को मिलता है jason haddix की bug hunting methodology. यहाँ पर पूरी ट्रेनिंग दे रखी है। देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्जन 4.0, ये 6 मंथ पहले हुआ है, आज इसी की बात करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर सारे अलग अलग वर्जन्स हैं। सो उन्होंने जो ये वर्जन 4 किया उसकी उन्होंने एक विजुअलाइजेशन, एक पूरा माइंड मैप निकाला हुआ है, ठीक है। पूरी इस जो उनका वेबिनार हुआ था उसका पूरा का पूरा यहाँ पर कंक्लूजन है, यहाँ पर पूरा नोट्स है, की नोट्स हैं। तो आज हम इसको डिक्रिप्ट करने वाले हैं और यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि ये चीज़ें कैसे यहाँ पर बताई गई है। और अगर आप लोगों को methodology सीखनी है bug hunting करने की, जो प्रो लोग यूज़ करते हैं, जो हम सेक ये जो jason haddix हैं, bugcrowd के अंदर जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो सब जो यूज़ करते हैं, वो अगर आप लोग को सीखना है तो इसको आज हम डिक्रिप्ट करेंगे, ए टू जेड सारी चीज़ें इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आप लोग नए हो bug hunting की दुनिया में, अगर आप लोग penetration testing की दुनिया में नए हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकती है। तो ये वीडियो को एंड तक देखते रहना। सो, मिलते हैं इंट्रो के बाद। So let's get started. Okay, अब यहाँ पर ये जो jason haddix की बग हंटर methodology वर्जन 4 है, यहाँ पर इन्होंने कुछ टूल्स का जिक्र करा हुआ है, कुछ सिंटेक्स का जिक्र करा हुआ है, और इसी के साथ साथ इन्होंने यहाँ पर हम लोगों को पूरी methodology दी हुई है स्टेप वाइज इंफॉर्मेशन गैदर करने की और आगे जो स्टेप्स होते हैं उसकी। सो, हम आज इसको डिक्रिप्ट करते हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पर नए हो, एकदम नूब हो, then you will find some of difficulty, आप लोगों को थोड़ी सी डिफिकल्टी होगी इसको देखने के लिए, लेकिन बने रहना, आप लोग समझ जाओगे क्या चीज़ें कैसे काम करती है। तो यहाँ पर यू कैन सी सबसे पहले लिखा हुआ है फाइंडिंग सीड्स। अब फाइंडिंग सीड्स से इनका क्या कहना है, ठीक है, बिल्कुल रॉ चीज़ें करेंगे यहाँ पर, बिल्कुल नॉर्मल बातें करेंगे हम लोग जैसे करते हैं। सो फाइंडिंग सीड्स बेसिकली हम लोगों को पता है कि हम लोगों को bug hunting करने के लिए, penetration testing करने के लिए सब डोमेन्स फाइंड करने पड़ते हैं, सब डोमेन्स फाइंड करते हैं और बहुत सारी चीज़ें करते हैं। अब सब डोमेन फाइंड करना एक अलग कॉन्सेप्ट है, लेकिन फाइंडिंग सीड से ये क्या कहना चाहते हैं कि पेटीएम, जैसे कि हम एग्जांपल लेते हैं, आज ये पूरी वीडियो के अंदर हम पेटीएम को एज ए एग्जांपल लेकर चलेंगे। सो Paytm dot com, Paytm dot com का कोई तो सीड होगा ना, कोई भी प्लांट उगता है तो उसका कोई सीड होता है, वहां से वो उगने की शुरुआत करता है। The seed is the main initial process of any plant, वहां से वो स्टार्ट होता है और वो ग्रो होता है। सो बेसिकली कोई भी डोमेन होगा, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होगी, उसका भी तो एक सीड होगा, तो वो सीड फाइंड करना होता है। अब लोग ऐसा कहते हैं, जो बड़े बड़े बग हंटर्स होते हैं वो ये कहते हैं कि आप लोगों को bug hunting करते समय सब डोमेन्स की पूरी लिस्ट बनानी चाहिए और सब डोमेन्स अलग अलग तरीकों से करा जाता है, जो हम आज देखने वाले हैं। जहां पर सबसे पहले यहाँ पर हम देख रहे हैं फाइंडिंग सीड्स। सो यहाँ पर फाइंडिंग सीड्स करने के लिए इन्होंने एक वेबसाइट का नाम बताया हुआ है जो है क्रंच बेस। तो let us visit Crunchbase, ठीक है। तो क्रंच बेस को हम विजिट करते हैं।
और यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ ये कहना क्या चाहता है, ठीक है। सो क्रंच बेस डॉट कॉम, जो भी लिंक मैं यहाँ पर ओपन करूंगा वो सारी की सारी लिंक की नोट यानी कि डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल होगी, जहां पर आप जाकर इसको विजिट कर सकते हैं। सो क्रंच बेस की मदद से आप क्या कर सकते हो, क्रंच के बेस की मदद से आप एक्विजिशन फाइंड कर सकते हो डोमेन्स के, ठीक है। अब एक्विजिशन क्या होता है, एक्विजिशन क्या होता है वो आप लोगों को मैं सीधा यहाँ पर दिखाता हूँ। For example let do for Paytm, ठीक है। सो पेटीएम के लिए हम करते हैं तो मैं पेटीएम यहाँ पर टाइप करके एंटर प्रेस करूंगा तो आप लोग देखेंगे पेटीएम और बहुत सारी लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। Just give it a second. यहाँ पर देख रहे हो पेटीएम आ रहा है, तो पेटीएम के ऊपर जब हम क्लिक करेंगे ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है। ओके, सो उसमें से हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर ऊपर फाइनेंशियल्स में जाएंगे, ठीक है, फाइनेंशियल्स, और यहाँ पर आप लोगों को एक्विजिशंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे ही हम लोग नीचे आएंगे तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ acquisitions, number of acquisitions is 11, ठीक है। सो ये एक्विजिशंस क्या होता है, यहाँ पर पढ़ सकते हो, transaction name balance acquired by Paytm, night stay acquired by Paytm, cube 26 acquired by Paytm. ये जितने भी यहाँ पर डोमेन्स दिख रहे हैं ये सारे डोमेन्स पेटीएम ने एक्वायर कर रखे हैं, यानी कि there might be some possibilities कि ये जो एक्विजिशंस हैं वो एक्विजिशंस आपको थोड़ी सी हेल्प कर सकते हैं उसके सर्वर तक पहुंचने में। लेट्स सपोज कि ये जो सर्वर हैं वो शायद पेटीएम के खुद के सर्वर हो या फिर कंसिक्वेंटली जो आईपी एड्रेस है वो इससे मिलते जुलते हो। सो आप लोग क्या कर सकते हैं व्हेनेवर, अब एक और चीज़ बताता हूँ एक्विजिशन से रिलेटेड कि जैसे कि पेटीएम डॉट कॉम है तो पेटीएम डॉट कॉम के ऊपर penetration testing यानी कि bug hunting, वो वहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो सिक्योरिटी रिसर्चर्स होते हैं पेटीएम के, वो लोग करके रखते हैं। उसके बाद हमारे पास बग बाउंटी करने के लिए पेटीएम डॉट कॉम आता है, जहाँ पर हम bug hunting करते हैं, हम जितने भी बग हंटर्स अवेलेबल हैं bug hunting करते हैं। सो बेसिकली जो मेन डोमेन होता है वो मेन डोमेन के सब डोमेन्स के ऊपर और मेन डोमेन के ऊपर काफ़ी सारे लोगों ने कर रखा होता है। So there might be a less possibility कि आप लोगों को वहां पर बग फाइंड हो, हो सकता है, but it will take a lot time, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उसको करने के लिए। सो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, जैसे कि मान लो रिमोट कोड एग्जीक्यूशन वल्नरेबिलिटी है जिसको आप सर्वर के ऊपर एग्जीक्यूट करोगे और सर्वर से आप सर्वर को इन शॉर्ट डिस्ट्रॉय कर सकते हो और you can get an access to the server. तो अगर पेटीएम डॉट कॉम जो मेन डोमेन है वहां पर बहुत सारे लोगों ने करके रखा होता है, so you what you can do is आप लोग इस एक्विजिशन के ऊपर भी रिमोट कोड एग्जीक्यूशन ट्राई कर सकते हो and if if you can find any vulnerability here, हमको यहाँ पर आपको कोई भी वल्नरेबिलिटी मिलती है तो आप इसको रिपोर्ट कर सकते हो and there might be a good possibility कि आप लोगों को बाउंटी पे हो सकती है अगर आप लोग रिमोट कोड एग्जीक्यूशन करते हो यहाँ पर और करते करते आप पेटीएम तक रीच कर सकते हो, then it might be a vulnerability for that server, तो आप लोग उसको रिपोर्ट कर सकते हो। ये थोड़ा सा डीप है और अगर आप लोग समझना चाहते हैं इसके बारे में तो यहाँ पर मैं एक वीडियो जो है, ये वीडियो यहाँ पर एक टूल भी बताया हुआ है ये चीज़ें करने का, ये वीडियो के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। There is a full webinar for two and half two hours and three minutes, तो ये आप देख सकते हैं, बहुत ही यूजफुल है आपके लिए।
तो इसकी भी मैं आपको क्या करूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। सो ये तो बात कर ली हमने एक्विजिशन के बारे में। अब हम बात करते हैं एएसएन एन्यूमरेशन के बारे में। एएसएन क्या होता है, आप लोगों ने कई बार सुना होगा, लोग बोलते हैं ASN lookup, ASN lookup, ASN lookup. तो ये भैया एएसएन है क्या? तो बेसिकली एएसएन क्या होता है वो आप लोगों को तब पता चलेगा जब हम लोग इस वेबसाइट को विजिट करेंगे। सो ये वेबसाइट यहाँ पर दे रखी है। मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर B G P dot H E dot net को मैं विजिट करता हूँ। यहाँ पर आप लोग एएसएन फाइंड कर सकते हो। सो बेसिकली जैसे हम इसको विजिट करेंगे तो हम लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर हमारे पास एक सर्च बॉक्स है। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ह्यूरिकेन इलेक्ट्रिक इंटरनेट सर्विस की वेबसाइट है, ठीक है, but you can use it for ASN। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, पेटीएम लिखूंगा और एंटर जैसे ही प्रेस करूंगा तो हम लोग देखेंगे पेटीएम का जो एक्विजिशन होगा वो आ जाएगा। लेट इट बी एरर आएगा लेकिन आ जाएगा, ठीक है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं पेटीएम का एक्विजिशन नंबर आ गया है। अब ये एक्विजिशन नंबर से आप लोग क्या कर सकते हैं, अब यहाँ पर जैसे कि आप लोगों को एएसएन एनुमरेशन बताया गया है, तो एएसएन एनुमरेशन में जब भी आप, आपके पास एएसएन नंबर आता है तो उस एएसएन नंबर के साथ जुड़े हुए बहुत सारे और डोमेन्स होते हैं जो आप फाइंड कर सकते हो। इसे कहते हैं रिकॉनासिस, ठीक है। आप लोग क्या करते हो, नॉर्मली जो भी बिगिनर्स होते हैं उनको बस ये लगता है कि हम सब लिस्टर चलाएंगे तो सब डोमेन्स मिल जाएंगे, बट सब डोमेन्स फाइंड करने के काफी अलग अलग तरीके होते हैं। जैसे हमने एक एक्विजिशन में देखा था ऊपर, ठीक है, finding seats crunch based website के ऊपर। उसके बाद हम लोग यहाँ पर एएसएन एन्यूमरेशन कर रहे हैं, तो जहां पर आप लोग इस एएसएन नंबर को यहाँ से कॉपी कर सकते हो, ठीक है। सो लेट इट भी हमने यहाँ पर इसको कॉपी कर लिया। अगर हम इसको ओपन करेंगे तो भी आप लोगों को काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल सकती है। हम चेक करते हैं क्या इन्फॉर्मेशन हमको देखने को मिलती है, लेकिन ये जो एएसएन नंबर है वो बहुत ही काम की चीज़ है जो मैं बात करने वाला हूँ अभी। सो, यहाँ पर आप लोगों को हुइज रिकॉर्ड भी देखने को मिलता है, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है, but what we need is ASN number, ठीक है। तो अब एएसएन नंबर से आप क्या कर सकते हो, एएसएन नंबर से आप लोग बेसिकली अमास इंटेल, अमास के बारे में आप सब जानते हैं, अमास टूल की मैंने वीडियो बना रखी है अपने मेन चैनल के ऊपर। मैं यहाँ पर आई बटन में उसकी लिंक दे दूंगा, आई बटन में जाकर ऊपर देख लेना, ठीक है। वहां पर मैंने आपको अमास का पूरा एक वीडियो ट्यूटोरियल बनाया हुआ है, वो आप देख सकते हैं। उसके अंदर हमारे पास एक मॉड्यूल है जिसका नाम है इंटेल, ठीक है। So you can look it here, Amass Intel. So यहाँ पर अमास इंटेल का ये जो सिंटैक्स है उसका उसकी मदद से आप लोग यहाँ पर एएसएन नंबर लिख कर उस पेटीएम के एएसएन नंबर के साथ जितने भी और डोमेन्स जुड़े हुए हैं उसकी लिस्ट आप बाहर निकाल सकते हो and you can use it for your bug bounty purpose. So this is the trick. आप सब डोमेन आपका ब्रॉड कर सकते हो, आपका जो सब डोमेन लिस्ट है उसको ब्रॉड कर सकते हो, बढ़ा सकते हो, बहुत सारे सब डोमेन्स और लेकर आ सकते हो। सो ये आप कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर एएसएन लुकअप भी एक वेबसाइट है और मेटा बिगोर भी एक वेबसाइट है, but I prefer B G P dot H E dot net. उसके बाद हम लोगों को रिवर्स हुइज करना पड़ता है। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन हो सकता है कि what is reverse whois, reverse whois है क्या? Reverse whois basically let suppose कि आप लोगों को कोई भी डोमेन के बारे में नहीं पता है, लेकिन आपको उसके ओनर के बारे में पता है। सो आप उस ओनर के जुड़े हुए बहुत सारे और डोमेन्स निकाल सकते हो। जैसे हम यहाँ पर प्रैक्टिकल थोड़ा सा देखते हैं तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसको करने के लिए हमारे पास ये वेबसाइट है हुक्सी डॉट कॉम, मैं इसको कॉपी करके सीधा यहाँ पर मैं पेस्ट करूंगा। और अब हम देखते हैं कि जो पेटीएम है उनका ओनर कौन है। सो पेटीएम ओनर, जैसे ही हम ये टाइप करेंगे पेटीएम ओनर का नाम आ जाएगा। सबसे पहले 197 कम्युनिकेशन पेटीएम को होल्ड करती है। लेकिन विजय शेखर शर्मा, विजय शेखर शर्मा को हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर जैसे ही आप देखोगे यहाँ पर ये हुइस का जो वेबसाइट आ रहा है ऊपर, यहाँ पर आप लोग रिवर्स हुइस के अंदर जाकर ओनर्स नेम में यहाँ पर पूरा नाम उसका टाइप करेंगे और सर्च करेंगे। सो यू कैन सी, आप लोग जैसे इसको सर्च करोगे तो आप लोगों को पहले तो ये कैप्चा सॉल्व करना पड़ेगा, तो मैं I am not a robot कर लेता हूँ। जैसे ये हो जाएगा वैसे आप लोगों को लिस्ट देखने को मिलेगी। उस लिस्ट के अंदर आप देख सकते हैं बहुत सारे डोमेन्स देखने को मिल रहे हैं, बट व्हाट यहाँ पर कौन सा पेटीएम का डोमेन है वो आप लोगों को अगर जानना है तो क्या कर सकते हो, जहां पर भी आपको थोड़ा सा डाउट जाता है, जैसे कि आ, ये तो आपको देख ही रहा होगा one ninety seven dot net, one ninety seven dot com, ये तो पेटीएम का है क्योंकि 197 जो कम्युनिकेशन है वो पेटीएम को होल्ड करती है। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे और डोमेन्स हैं जो शायद पेटीएम के हो सकते हैं। For example Paytm for all dot com, हम इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा इसको कौन होल्ड करता है, 197 कम्युनिकेशन होल्ड करती है या नहीं करती है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेम 197 कम्युनिकेशन, तो आपको एक सब डोमेन मिल गया यहाँ से पेटीएम फॉर ऑल, और बहुत सारे सब डोमेन्स हैं, ठीक है। हम लोगों को रिसबमिट करना पड़ेगा। So what we will do, Vijay Shekhar dot com के ऊपर देखते हैं हम क्या है, विजय शेखर कौन होल्ड करता है, लेट अस सी क्या है, ठीक है। सो ये जैसे ही लोड होता है वैसे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि विजय शेखर डॉट कॉम कौन होल्ड करता है। सो विजय शेखर डॉट कॉम यहाँ पर 197 नहीं होल्ड करती है, ये कोई और होल्ड करता है। So what we can do, हम लोग इस वेबसाइट को विजिट करके देख सकते हैं, there is some kind of information वहाँ पर शायद, ठीक है। तो हम विजय शेखर डॉट कॉम को विजिट करेंगे तो <laughs> this is a kind of fake website, ठीक है, ये बस नॉर्मल वेबसाइट है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। For example let let us do for some another domain, ठीक है। तो यहाँ पर Paytm mad works dot O R G, ये मेरे को पेटीएम से जुड़ा हुआ लग रहा है क्योंकि पेटीएम लिखा हुआ है। ओके, सो हम दूसरा जो पेटीएम मैड वर्क्स है उसके ऊपर जाते हैं, Paytm mad work dot com, and we will see यहाँ पर शायद हमको कोई इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है। सो, इस तरीके से आप लोग ए एस एन का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये 197 कम्युनिकेशन का है, तो Paytm ad work dot com is also in your domain sub domain list. इस तरीके से रिकॉनासिस होता है। This is the best way you can do a reconnaissance. इसलिए ये जो bug hunting methodology है वर्जन 4, ये विजुअलाइजेशन जो हम कर रहे हैं that is well and good अगर आप लोग एक बिगिनर हो। अगर आप चाहते हो तो और रिसर्च कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल ए एस एन के बारे में और जानना चाहते हो, ए एस एन के ऊपर बहुत सारी रिसर्च आप कर सकते हो। And you should make a practice in your daily life कि आप लोग ऐसी चीज़ों के ऊपर रिसर्च करो। और ये चैनल है, मैं यहाँ पर ऐसे ही कॉन्सेप्ट के बारे में और बातें करता रहूंगा आगे। सो हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं सोडैन। सोडैन से आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पर आप S S L cert names को फाइंड कर सकते हो। अब मैं आपको दिखा देता हूँ एक बेसिक इंफॉर्मेशन की क्या है ये, लेकिन ये जो होता है, ठीक है। So what we do, what we can do, हम सोडैन डॉट आई ओ में जाते हैं और अब हम यहाँ पर देखते हैं कि ठीक है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर गूगल का नहीं है पेटीएम का करते देखते हैं।
मैं इसके ऊपर अलग से एक वीडियो बनाने वाला हूँ, ठीक है, जहां पर मैं बात करूंगा कि ये एसएसएल सर्टिफिकेट्स एक्चुअली में क्या होता है और ये बहुत ही यूजफुल है, आपको जानना चाहिए। तो इसके बारे में मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगा। लेकिन यहाँ से भी आप लोग काफ़ी सारे सब डोमेन फाइंड कर सकते हो, जैसे कि secure dot Paytm dot com, secure dot Paytm dot com, secure dot Paytm dot com और भी होंगे। देखो जैसे हम नीचे जाएंगे और बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को शायद मिल सकती है, there might be a case. और यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारे पेटीएम मार्केट प्लेस साइन अप, और यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारे आईपी एड्रेस भी देखने को मिल सकते हैं और you can increase your reconnaissance, ठीक है, आपका जो इन्फॉर्मेशन गैदरिंग है वो यहाँ से इंक्रीज हो सकता है। हम यहाँ पर मल्टीपल चीज़ें कर सकते हैं, केवल पेटीएम लिख कर भी एंटर कर सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को एसएसएल सर्टिफिकेट का जो सोडन है वहाँ से आप सर्टिफिकेट्स के नेम फाइंड कर सकते हैं। अब ये क्यों यूजफुल है उसके बारे में मैं अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ, जहाँ पर हम बात करेंगे इसके बारे में। अब आगे बढ़ते हैं तो ये हम बात करते हैं लिंक्ड एंड जेएस डिस्कवरी के बारे में। सो ये क्या होता है, तो जेएस डिस्कवरी और लिंक डिस्कवरी यानी कि कई बार आप लोगों को कंटेंट डिस्कवरी करनी पड़ती है। So what is a content discovery अगर आप लोगों के दिमाग में आ रहा है। सो बेसिकली कंटेंट डिस्कवरी एक ऐसी चीज होती है जो आप लोग करते हो जब आप किसी भी वेबसाइट के कंटेंट को फाइंड करना चाहते हो। जैसे कि कई सारी जावास्क्रिप्ट लिंक होती है हमारे सोर्स कोड के अंदर। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, हम लोग अगर सोडैन का तो नहीं but we can do for let's say Flipkart dot com, ठीक है। So we visit Flipkart dot com और यहाँ पर जब भी हम इसके सोर्स कोड के अंदर जाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके सोर्स कोड के अंदर जाऊंगा, sorry okay so view page source के अंदर जाऊंगा, तो यहाँ पर हम लोगों को काफ़ी सारी जेएस फाइल देखने को मिलेगी। जैसे कि so here you can see script source JS file, ठीक है। तो इस जेएस फाइल के अंदर जाएंगे तो ऐसी बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिलती है। तो आप लोग को कई बार जेएस फाइल के अंदर या फिर सोर्स कोड के अंदर आप लोगों को एडमिन पैनल के लिंक देखने को मिलती है या फिर कोई ना कोई लिंक मिलता है जो आपके लिए बहुत ही यूजफुल हो सकता है। तो आप लोग कंटेंट डिस्कवरी के लिए यहाँ पर जो टूल दे गए, दिए गए हैं, गो स्पाइडर, हॉक क्रॉलर, सबडोमेनाइजर, ये सारे गिटहब के ऊपर अवेलेबल है। आप वो, आप लोग वहां पर जाकर देख सकते हो। अगर कोई भी टूल नहीं समझ में आ रहा है यहाँ पर कमेंट करना, I will make a dedicated video on our main channel जो कि है Spin The Hack, ठीक है। वहां पर फॉलो कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, बहुत सारे वीडियोस हैं and we have a huge subscriber base of 2.5k subscribers, तो वहां पर बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस भी हैं। सो, ये होता है जेएस डिस्कवरी। अगर आप लोग जेएस डिस्कवरी बारे में और जानना चाहते हो गूगल सर्च कर सकते हो। जेएस डिस्कवरी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, जावास्क्रिप्ट फाइल्स के अंदर काफ़ी सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकती है and there might be a case कि आप लोगों को ऐसी इन्फॉर्मेशन मिल जाए जो शायद आप लोग इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोजर के अंदर में रिपोर्ट कर सकते हो and you can earn a bounty only by discovering JS files. तो ये आपके लिए बहुत ही यूजफुल हो सकता है। उसके बाद सब डोमेन स्क्रेपिंग और सब डोमेन ब्रूट फोर्सिंग, दो अलग अलग नाम आपको देखने को मिल रहे होंगे।
सो बेसिकली सब डोमेन स्क्रेपिंग और सब डोमेन ब्रूट फोर्सिंग होता क्या है? अब सब डोमेन स्क्रेपिंग जो हम लोग करते हैं वो होता है सब डोमेन स्क्रेपिंग, यानी कि जो अवेलेबल सब डोमेन्स हैं वो हम लोग फाइंड कर लेते हैं by using a tool called sub lister, sub finder जो यहाँ पर लिखे हुए हैं। सो अमास की मदद से या फिर सब फाइंडर, सब डोमेन डॉट पी वाई, सोसुप गो और ये सारे टूल्स की मदद से हम लोग सब डोमेन्स तो फाइंड कर लेते हैं। बहुत लंबी लिस्ट आ जाती है। जैसे कि एक और वेबसाइट है सब डोमेन फाइंड करने के लिए, सब domain dot C nine nine dot N L, ठीक है। यहाँ पर ये भी जो जितने भी लिंक्स है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। सो यहाँ पर हम लोग जब भी पेटीएम डॉट कॉम लिखेंगे तो पेटीएम के यहाँ पर सारे सब डोमेन्स आ जाएंगे। सो ये होता है सब डोमेन स्क्रेपिंग, ठीक है। ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है, लेट इट बी, लेकिन ये वेबसाइट के ऊपर आप सब डोमेन फाइंड कर सकते हो और बहुत सारे टूल्स हैं आप लोग यूज कर सकते हो, उसकी मदद से आप लोग सब डोमेन फाइंड कर सकते हो। लेकिन अब सब डोमेन ब्रूट फोर्सिंग क्या होता है ये तो आप लोगों को पता ही है, आप लोग करते हो, लेकिन सब डोमेन ब्रूट फोर्सिंग क्या होता है? बेसिकली सब डोमेन ब्रूट फोर्सिंग एक ऐसी चीज है जहां पर आप लोग फॉर एग्जांपल पेटीएम डॉट कॉम है तो पेटीएम डॉट कॉम के आगे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर नोटपैड ओपन करके आप लोगों को समझाता हूं ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो जाए। सो लेट हम यहाँ पर फॉन्ट फॉन्ट बड़े कर लेते हैं, ठीक है। नाउ लेट सपोज कि star dot Paytm dot com, अभी जो स्टार है वहां पर आप लोग लेट सपोज कि आप लोग गेस कर सकते हो admin dot Paytm dot com, क्या पता ये सब डोमेन हो जो लिस्ट नहीं हुआ है, सब डोमेन स्क्रैपिंग जो हमने करी, ठीक है, जैसे कि हम ये जो कर रहे थे ये शायद लोड, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो कि admin dot Paytm dot com की लिस्ट नहीं आई है तो हम क्या कर सकते हैं, admin dot Paytm dot com लिखेंगे, क्या ये वैलिड हो सकता है, admin one dot Paytm dot com, या फिर हम यहाँ पर लिख सकते हैं one ninety seven dot Paytm dot com, कोई भी हो सकता है, एक्स वाई जेड। इस तरीके से हम गैस कर करके गैस करेंगे, लिखेंगे, गैस करेंगे, लिखेंगे, ये काम कर सकता हूं। और इसे क्या कहते हैं, ब्रूट फोर्सिंग कहते हैं। ब्रूट फोर्सिंग यानी कि हम गैस कर रहे हैं, लिख रहे हैं, गैस कर रहे हैं, लिख रहे हैं। अगर कोई हमको वैलिड सब डोमेन मिल जाता है तो वो हमारे लिए बहुत ही यूजफुल हो सकता है। तो ये करना जो होता है वो कहते हैं सब डोमेन ब्रूट फोर्सिंग, और ये आप ऑटोमेटिक कर सकते हो, ये काम करने की जरूरत नहीं है। आप क्या कर रहे हो, A B C dot Paytm dot com लिख रहे हो, इसको कॉपी करके गूगल में पेस्ट करोगे, देखोगे क्या ये सब डोमेन है। So it is a lot of work. तो हम क्या कर सकते हैं, हम ये जो टूल्स दिए गए हैं इसके अंदर वो यूज कर सकते हैं। अमास के अंदर ऑल डॉट टी एक्स टी एक सब डोमेन की जो मैं वो भी दिखा देता हूँ, jason haddix की, ठीक है। So all dot T X T क्या है, jason haddix की वर्ड लिस्ट है जो आप देख सकते हैं। ऑल डॉट टी एक्स टी कहाँ पर होगा, ठीक है, यहाँ पर है checklist के अंदर, यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हो इसको। It's an file which contains a lot of word list, ठीक है, बहुत सारी वर्ड लिस्ट है। तो ये क्या कर रहा है, यहाँ पर क्या करेगा, ऑटोमेटिक टूल इसमें से सारे वर्ड्स को उठाएगा, इसके आगे रखेगा, ठीक है। इस तरीके से सारी चीजें करेगा जितने भी यहाँ पर वर्ड लिस्ट आपको दिख रही है वो, और ये सारा काम ऑटोमेटिक हो सकता है ये टूल की मदद से, जो है अमास और सफल डीएनएस, ये टूल्स आप यूज कर सकते हो ये काम करने के लिए। अब बात करते हैं अल्टरेशन स्कैनिंग के बारे में। अब यहाँ पर कोई टूल की जरूरत नहीं है, कई बार कैसे कोई ऐसे डोमेन्स होते हैं, जैसे कि हम लोगों ने अभी पेटीएम का देखा, मैंने बंद कर दिया वो टैब, लेकिन पेटीएम डॉट कॉम के बहुत सारे सब डोमेन्स आते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कुछ ऐसे सब डोमेन्स भी होते हैं जैसे कि dev one dot Paytm dot com, developer two dot Paytm dot com या फिर A B C dot X Y Z dot Paytm dot com. Some types of disgusting sub domains होते हैं, ठीक है, जो आपको देखने से पता नहीं चलता कि है क्या, एंड दे आर अनयूजुअल। तो यहाँ पर जो आप लोगों ने ये जो पूरी लिस्ट बनाई है सब डोमेन्स के ऊपर से जो हम करते करते आ रहे हैं सब डोमेन्स, यहाँ पर जाकर आप लोगों को अल्ट्रेशन करना है, यानी कि उस लिस्ट के अंदर चेंजेस करने हैं, ऐसे जो डब सब डोमेन्स होते हैं उसको हटा देना है क्योंकि दे आर यूजलेस, ये आपका टाइम बर्बाद करेंगे। तो जितने भी आप हटा सकते हो उतने हटा दो मैन्युअली, ठीक है। It will take few minutes, fifteen twenty minutes, आप जितने भी हटा सकते हो हटा दो, ठीक है। सो ये कर सकते हैं और यू कैन uh, उसको अलग कर सकते हो आप लोग, ये चीजें कर सकते हो। अल्ट्रेशन स्कैनिंग का मतलब होता है, इसके साथ टूल्स भी हो सकते हैं, you can find on GitHub. मैंने आज तक नहीं देखा कोई टूल, लेकिन देयर माइट बी केस कि आपको टूल मिल जाए। उसके बाद पोर्ट स्कैनिंग तो आप सभी को पता होगा पोर्ट स्कैनिंग क्या होता है। बेसिकली पोर्ट स्कैनिंग के अंदर हम लोग पोर्ट स्कैन करते हैं। अब कई सारे लोगों के ये सवाल होते हैं कि पोर्ट स्कैनिंग क्यों करना पड़ता है, why it is necessary to scan ports. तो बेसिकली पोर्ट स्कैनिंग करना इसलिए नेसेसरी होता है क्योंकि कई बार आप लोग कंटेंट डिस्कवरी कर रहे हो तो वो 80 वाले पोर्ट पे नहीं होगा, वो शायद 443 वाले पोर्ट पे हो सकता है, या फिर एडमिन डॉट पैनल है जो पेटीएम के एडमिन पैनल है वो शायद 80 वाले पोर्ट नंबर पे ना होकर 4433 वाले पोर्ट नंबर पे हो, या फिर कोई और पोर्ट नंबर सर्वर के ऊपर ओपन हो तो वहां पर हो सकती है। सो ये होता है पोर्ट नंबर स्कैन करने का मेन हमारा मकसद। तो इसलिए आपको पोर्ट स्कैनिंग करनी होती है। इसके लिए टूल्स है हमारे पास, मास स्कैन, डीएनएस, मास स्कैन और एनमैप है, ये सारे टूल्स हैं। लेकिन I will refer you to, आप लोग मैं रिकमेंड ये करूंगा कि मास स्कैन को यूज करा करो, ठीक है। It is a very fast and better than Nmap, ठीक है, वो जल्दी करता है एनमैप से। उसके बाद सर्विस स्कैनिंग के अंदर हमारे पास आता है ब्रूट स्प्रे। अब एनमैप अगर आप लोगों ने यूज करा होगा तो एनमैप के अंदर हम वल्नरेबिलिटी फाइंड कर सकते हैं। हाँ, एनमैप से हम वल्नरेबिलिटी फाइंड कर सकते हैं किसी भी सर्वर की या फिर कोई भी सर्विस की। लेट सपोज कि टॉमकैट कोई भी वेबसाइट है जैसे कि पेटीएम है, वो टॉमकैट का सर्वर यूज कर रही है और टॉमकैट के सर्वर में कोई वल्नरेबिलिटी है जो एनमैप ने फाइंड करी, ठीक है, एनमैप फाइंड कर लेता है। जो भी सर्विस के अंदर कुछ वल्नरेबिलिटीज होती है जो पहले से डेटाबेस के अंदर स्टोर है, वल्नरेबिलिटीज वाले डेटाबेस के अंदर, अगर वो डेटाबेस के अंदर से निकल के आता है कि भैया टॉमकैट का जो ये वर्जन है उसमें डेटाबेस के अंदर स्टोर है कि आ, ये वाली वल्नरेबिलिटी, तो वो वल्नरेबिलिटी आपको देखने को मिलती है। तो एनमैप के अंदर जितनी भी वल्नरेबिलिटीज या फिर ऐसे सर्वर फाइंड होते हैं, ऐसे सर्विसेज फाइंड होती है, उसकी लिस्ट पहले आप लोगों को सेव करनी पड़ती है। उसके बाद ब्रूट स्प्रे करके एक आ, ये जो टूल है, यहाँ पर आप लोग बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सीधा ब्रूट स्प्रे, ठीक है, ब्रूट स्प्रे टूल है, काफी अच्छा टूल है, काफी सारी वीडियोस हैं और ये बहुत ही बेहतरीन टूल है, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है इसको यूज करना। आप लोग इसको बेसिकली बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ के इसको बेसिकली आपके दिमाग में बिठा सकते हो, लेकिन इस तरीके से काम करता है। ये एनमैप की सर्विस पहले आप लोगों को फाइंड करनी होगी, एनमैप चलाकर उस सर्विस को आउटपुट सेव करना होगा और उस आउटपुट को ब्रूट स्प्रे के अंदर स्कैन करवाना होगा और ब्रूट स्प्रे शायद आपको सर्वर के अंदर एक्सेस दे सकता है, उसके पासवर्ड निकाल सकता है। ये ब्रूट ब्रूट फोर्स करता है आपके सर्विस के ऊपर, ठीक है, और इसके पास पासवर्ड की वर्ड लिस्ट है। ये सारी चीजें यहाँ पर YouTube वीडियो दे रखी है डेमो के लिए, ये आप देख सकते हैं। लेकिन बेसिकली कुछ इस तरीके से काम करता है।
यहाँ पर पहले आप लोगों को एनमैप का ये वाला आउटपुट निकालना पड़ेगा और उसके बाद आप लोग इसको इसके अंदर डाल सकते हो और यहाँ पर आप सर्विस स्कैनिंग करवा सकते हो, ठीक है। बहुत सारी सर्विसेज है जैसे कि S S S, F T P, telnet, ये आप लोगों ने एनमैप के ऊपर ऑब्जर्व करा होगा, ठीक है। आप पकड़ रहे हो बात को, तो इस तरीके से होता है। माई एस क्यू एल सर्विस के ऊपर कोई है, या फिर मान लो कि पोस्ट ग्रे, पोस्ट ग्रे एसक्यूएल के ऊपर कोई सर्विस है और वो वल्नरेबल है, तो यहाँ पर क्या करेगा, ये जो ब्रूट स्प्रे है उसका पासवर्ड फाइंड करेगा उसकी वर्ड लिस्ट के अंदर से, जो वर्ड लिस्ट डेटाबेस के अंदर स्टोर होती है, या फिर अपनी खुद की वर्ड लिस्ट दे सकते हो, वो पासवर्ड देगा आप लोगों को, शायद आप लोग इसके अंदर एक्सेस ले पाओ। तो यहाँ पर एनमैप की मदद से भी ये काम कर सकते हो। तो यहाँ पर ये टूल काम आता है जिसे कहते हैं ब्रूट स्प्रे, जिसे हम कहते हैं सर्विस स्कैनिंग, ठीक है। सर्विस स्कैनिंग आप कर सकते हो ब्रूट स्प्रे की मदद से। उसके बाद गिटहब डॉर्किंग, गिटहब डॉर्किंग के ऊपर, ठीक है, यहाँ पर एक द जेंटलमैन ने एक वीडियो बनाई हुई है, बहुत ही बेहतरीन वीडियो है, वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ठीक है। हम क्या करते हैं यहाँ पर द जेंटलमैन और यहाँ पर हम करते हैं गिटहब डॉकिंग, ठीक है। और यहाँ पर ये बहुत ही बेहतरीन वीडियो, यहाँ पर ये जो वीडियो दिख रही है आप लोगों को, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोगों को यहाँ पर सिखाया जाता है कि आप गिटहब की मदद से रिकॉनासिस कैसे कर सकते हो। ये आपको सीखना बहुत ही कंपलसरी है। जब भी आप फ्री हो तो ये 40 मिनट्स की वीडियो देखने के बाद आप लोग आपके करियर में फिफ्टी, फिफ्टी सॉरी, फाइव परसेंट आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। 5% यहाँ पर आपको नॉलेज दे सकता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए, तो ये आप देखना, आई रिकमेंड। मैंने भी देखी हुई थी और आपको भी रिकमेंड करूंगा, आप लोग भी देखना, आपका जो ब्रॉड माइंड है वो ओपन होगा, ठीक है, आपका माइंड ब्रॉड होगा इस चीज को देखने से। उसके बाद स्क्रीन शॉटिंग, स्क्रीन शॉटिंग क्या होता है, बेसिकली हमारे पास अब ये पूरी लिस्ट आ गई सब डोमेन्स की। अब यहाँ पर आप लोग क्या करोगे, सारे सब डोमेन्स को विजिट करोगे, एक के बाद एक विजिट करोगे, लाख सब डोमेन की लिस्ट है उसको एक के बाद एक विजिट करोगे, इट इज नॉट पॉसिबल, ठीक है, ये नहीं कर सकता आप, और करोगे तो शायद आप एक महीना चला जाए आपका विजिट करने में, हो सकता है। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ टूल्स होते हैं जो ऑटोमेटिक वेबसाइट को विजिट करते हैं, उसका स्क्रीनशॉट लेते हैं और आपको एक फाइल के अंदर सेव करके दे देते हैं। जो टूल का नाम है आई विटनेस, गो विटनेस, एक और है एक्वाटोन। ऐसे बहुत सारे टूल्स होते हैं जो ऑटोमेटिक वेबसाइट को विजिट करते हैं और उसके स्क्रीनशॉट लेकर आपको प्रोवाइड कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे, ये टूल आपके सारे भी जितने भी स्क्रीन अभी तक सब डोमेन आपने फाइंड करे, एक लिस्ट के अंदर, एक फाइल के अंदर सेव करे, वो फाइल यहाँ पर आप प्रोवाइड करोगे। आई विटनेस पूरा का पूरा आई विटनेस गिटहब से डाउनलोड कर सकते हो। आई विटनेस वो सारे सब डोमेन का स्क्रीनशॉट लेगा, एक फोल्डर के अंदर सारे स्क्रीनशॉट को सेव करेगा, उसके बाद आप फोटोज देख सकते हो, ठीक है। पचास हजार फोटोज एक के बाद एक फटाफट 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 वो सारी कैटेगराइज चीजें देता है आपको, ठीक है, कि 404 नॉट फाउंड वाले कितने स्क्रीनशॉट्स हैं, 403 फोरबिडन वाले कितने हैं, 500 इंटरनल सर्वर एरर वाले कितने सब डोमेन्स हैं, कितने सब डोमेन्स पे कमिंग सून लिखा हुआ है, कितने सब डोमेन्स अच्छे हैं, कितने सब डोमेन्स खराब है, सारी चीजें कैटेगराइज होती है और आपके लिए बहुत ही यूजफुल हो सकता है। तो ऐसे टूल आप यूज कर सकते हो। उसके बाद सब डोमेन टेक ओवर तो आप सभी को पता है, उसको बताने की जरूरत नहीं है। ये जो टूल्स हैं इसकी मदद से आप सब डोमेन टेक ओवर कर सकते हो। उसके बाद आपका जो टर्न आता है वो ऑटोमेशन का आता है। आप लोग ऑटोमेशन कर सकते हो। यहाँ पर हमारे पास ये जो एक आर्टिकल है वो आर्टिकल मीडियम का है और वो पेड आर्टिकल है, तो आपको पैसे देने पड़ेंगे उसको पढ़ने के लिए। लेकिन ये एक स्क्रिप्ट है जो हम बोलते हैं ना ऑटोमेट करने के लिए जो स्क्रिप्ट होती है, ये वो स्क्रिप्ट है। मैं क्या करता हूँ, गूगल के ऊपर इसको टाइप करता हूँ ताकि बेसिकली गूगल डॉट कॉम, ठीक है, और यहाँ पर मैं उसको टाइप करता हूँ ताकि हम लोगों को वो अच्छे से दिखे, ultimate dot ultimate recon S H, ठीक है। तो यहाँ पर ट्विटर के ऊपर ये जिन, जिन्होंने ये बनाई है उन्होंने थैंक्स कहा हुआ Jason haddix को, लेट अस सी, ठीक है। तो ये रहा really awesome talks on NahamCon, enjoyed and learn a lot of them, also thanks Jason Haddix. तो ये जो इनकी जो गिटहब के ऊपर अल्टीमेट रिकॉन ऐसा स्क्रिप्ट है, ये पूरी की पूरी स्क्रिप्ट है। आप इसको अच्छे से, अगर आप लोगों को बेस्ट स्क्रिप्टिंग आती है तो आप इसको देख पाओगे, नहीं आती है तो I will make a dedicated video on our main channel, तो आप मेन चैनल को फॉलो करना मत भूलना, मैं आपको वहां पर सिखाऊंगा ऑटोमेशन कैसे करा जाता है। तो ये ऑटोमेटिक स्क्रिप्ट है, तो आप इसको देख सकते हो और इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज करके अपने लिए खुद की स्क्रिप्ट बना सकते हो इसको यूज करके। देखो यहाँ पर जे एस फाइंडर है, ठीक है, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक होगी, एंड पॉइंट्स फाइंड करेंगे, ऑटोमेटिक सारी चीज़ें होगी, तो ये आपके लिए यूजफुल हो सकता है।